नमस्कार दोस्तों, वैष्णवी ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं बात करूंगा जो बिजनेस फार्मिंग आइडियाज़ डेयरी के बारे में। आज के दौर में दूध का व्यवसाय, व्यापार, dairy farming business एक आकर्षक व्यवसाय हो गया है, जो कि लाखों लोगों को स्वरोजगार दे रहा है। यह एक सफल फलता फूलता कारोबार है, जिसको समय और कड़ी मेहनत के साथ काफ़ी आगे तक बढ़ाया जा सकता है। आजकल अनेकों प्रोफेशनल्स जैसे IT engineer, MBA, doctor, यहाँ तक कि एनआरआई भी अपने इंडिया में आकर dairy farming व्यवसाय से जुड़ते जा रहे हैं। इसमें कोई शंका नहीं है कि अगर न्यू टेक्नोलॉजी के साथ dairy farming को किया जाए तो आप हर मंथ लाखों रुपए कमा सकते हैं। Dairy farming business शुरू करने से पहले खुद से सवाल पूछें। इससे पहले कि आप dairy farming business को शुरू स्टार्ट करें, यह जानना ज़रूरी है कि इसकी रिक्वायरमेंट्स, स्किल ईटीसी किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। इसके साथ यह जानना अत्यंत आवश्यक है कि क्या आप dairy business को करने में सक्षम हैं या नहीं। इसके लिए नीचे दिए गए बातों को ध्यान में रखकर पढ़ें और ख़ुद से पूछें कि क्या मैं dairy business स्टार्ट कर सकता हूँ। तो आए जानते हैं कि दूध व्यवसाय dairy business को शुरू करने से पहले क्या रिक्वायरमेंट्स, किन किन बातों का ध्यान रखना होगा। डेयरी व्यवसाय शुरू करने से पहले अपने आप से पूछना चाहिए, ask yourself before starting a dairy farming business, do you love a cow, yes या नो। क्या आपको गायों से लगाव है? क्या आपको जानवरों से प्यार है? आपका उत्तर हाँ है तो आप खुशी खुशी दूध व्यवसाय में कूद सकते हैं। डर्टी जॉब, यह बात मान कर चलिए कि कई बार ऐसी परिस्थितियाँ से सामना करना पड़ेगा जिसके लिए शायद आप तैयार ना हो, जैसे गोबर, काऊ डंग उठाना या साफ सफाई करना, गायों को नहलाना, इत्यादि हो सकता है। अगर आप इसके लिए भी तैयार हैं तो आप dairy farming में एक और कदम नज़दीक आ चुके हैं। कैपिटल, पूंजी। पूंजी वैसे तो dairy business स्टार्ट करने के लिए बहुत बड़ी रकम की ज़रूरत नहीं होती है। जब तक आप दो चार गायों के साथ शुरुआत करने जा रहे हैं तो अगर आप पाँच या इससे अधिक गायों के साथ स्टार्ट करने जा रहे हैं तो आपको काफ़ी बड़ी रकम लग सकती है। ऐसे में आपको बैंक लोन या सेल्फ पर भरोसा करना होगा। चौबीस घंटे वर्क वर्क। वैसे तो बोलने को dairy farming केवल मॉर्निंग और इवनिंग का काम है, परंतु अगर आप इसको आगे ले जाना चाहते हैं तो आपको ट्वेंटी फोर आवर्स अलर्ट रहने के साथ हर समय काम करने के लिए तत्पर रहना होगा, जिससे कि फ़िज़िकल वर्क भी, जिसमें फ़िज़िकल वर्क भी शामिल होगा। टाइम, समय। अगर आप उन लोगों में हैं जो कि आपको किसी भी वर्क से रिलेटेड काम कर रहे हैं और टाइम की कमी है तो आपको टाइम का मैनेजमेंट dairy farming के तरफ़ डालना होगा, जिससे ज़्यादा टाइम आप साइड बिज़नेस छोड़ करके डेयरी dairy farming में इन्वेस्ट करना होगा। इससे आपका फ़ार्मिंग में जो नुकसान है वो नहीं होगा। आपको पता है कि बेज़ुबान प्यारे गायों के साथ काम करने जा रहे हैं तो टाइम किसी भी कारोबार के लिए एक इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है। तो अगर आप पूरा टाइम दे पाएँगे तो भी, नहीं तो फिफ्टी परसेंट इस बिज़नेस में टाइम देना ही होगा। स्टॉक मैनेजमेंट, आपको भंडारण व्यवस्था का उचित प्रबंधन करना होगा, जहाँ पर भूसा के बारे में, बोरे में तथा अन्य खाद्य पदार्थ को ठीक तरीके से रखना होगा। गायों के अनुसार इसका आपको भंडारण की स्पेस को भी बढ़ाना पड़ सकता है।
वाटर मैनेजमेंट, पानी पानी की।
धन्यवाद।
Dairy farming business में पानी की सख्त आवश्यकता पड़ती है और dairy farming business को सफल बनाने में स्वच्छता, क्लीनेस का बड़ा योगदान है। ध्यान रखने वाला बात यह है, आपको लगभग हर दिन गाय को नहलाना पड़ सकता है, ठंड के मौसम को छोड़कर, ताकि वो स्वच्छ रह सकें और अधिक से अधिक दूध उत्पादन, मिल्क प्रोडक्शन में अपना योगदान दे सकें। इसके अलावा आपको डेयरी फार्म बिजनेस में पानी से फर्श की धुलाई, पानी पिलाने की जो आवश्यकताएँ हैं, कई चीज़ों में आपको पानी के ऊपर निर्भर रहना होगा और अधिक से अधिक पानी की ज़रूरत पड़ सकती है और अन्यथा जो पानी की जो परेशानी है dairy farming business को सफल बनाने में एक बड़ा प्रॉब्लम खड़ा कर सकता है। पर्याप्त स्थान, विदाउट स्पेस। अगर आप चाहते हैं कि आपका dairy farming business एक उच्च सफल व्यवसाय बन सके तो आपको पर्याप्त स्थानों की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप गायों को एक ही स्पेस पर या पैलेस पर बांध के रखेंगे तो गाय की सेहत गिरेगी, साथ ही साथ मिल्क प्रोडक्शन भी घटेगा। अगर आप डेयरी फार्म को गौर से देखेंगे तो पाएंगे कि वहाँ की गायों को खुला छोड़ा जाता है। जो फॉरेन में डेयरी फार्म है, जितने भी गाय वहाँ या dairy farming करते हैं, सभी गायों को खुला छोड़ के रखते हैं और वो अपने मन में, मन के अनुसार विचरण करते हुए खाना खाने के स्थान नाद तक खुद ही आते हैं। अनुभव, एक्सपीरियंस। किसी भी व्यवसाय को अनुभव की बहुत ही बड़ी भूमिका होती है। अगर आप dairy business शुरू करने जा रहे हैं तो आपको कम से कम तीन से चार मंथ तक किसी dairy farming में जाकर काम करना चाहिए, ताकि आपको ताकि आपको वास्तविक अनुभव हो सके। जब आपको थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाएगा तब आपको यह आसानी से मालूम होगा कि कब और कैसे गायें बीमार, गायों की पहचान की जाती है और उसका उपचार, ट्रीटमेंट करना है।
श्रम शक्ति, मैन पावर। अगर आप दो चार गायों से दूध व्यवसाय शुरुआत करने जा रहे हैं तो आपको मैन पावर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, परंतु जैसे ही आपकी गाय की संख्या में वृद्धि होगा तो मैन पावर को भी ज़रूरत पड़ सकता है। इस पर भी आपका खासा ध्यान होना चाहिए। और इन्हीं सब चीज़ों के साथ आपको ख़ास करके dairy farming में अगर सफल बनाना है तो फीडिंग, ब्रीडिंग और मैनेजमेंट, इक्विपमेंट और मार्केटिंग के बारे में भी जानने की ज़रूरत होगी। धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm.